आज भी पानी के लिए तरस रहे हैं कुरावन गाओं की जनता देश को आजाद होए करीब 50 वर्षे से भी अधिक्स का समय हो गया है लेकिन आज भी कई गाओं में लोग पानी के पीने के लिए तरही तरही कर रहे हैं जी अहां हम बात कर रहे हैं बंसो जिले के शामगर तेसित के ग्राम कुरावन की कुरावन में ग्राम पंचायत एम जन प्रतिनी उद्यों की उदासिंता के चलते वाट कर्मांग 14 आव्यम 15 के लोग नार्की जीवन जीने को मजबूर हो रहे हैं लोग पानी के लिए आज भी दरदर की ठोकरे खाने को मजबूर हैं ग्रामीडों को एक से दो किलोमेटर की दूरी से पानी लाने को मजबूर होना पड़ रहा है ग्रामीडों ने अपनी पिराज सुनाते हुए न्यूच प्लस 24 के प्लतिनरी संजय चोहान को बताया कि इस विशे में कई बार यहां के सरपंच एवं जन प्रतिनी उद्यों को उक्त समस्या से अवगत कराया रहा लेकिन आज तक समस्या का समाधा नहीं निकल पाया ग्रामीडों ने बताया कि चुनाओं की समय नेता आते हैं और बड़े-बड़े वादे करके चले जाते हैं उधर ग्राम पंचाज सचीव राम कोपाल धनुतिया ने बताया कि वाटक्रमां 14 एवं 15 की पानी की समस्या को लेकर प्रस्ताओं बना कर भेज दिया है पाइप ल सिकत होने पर काल करा दिया जाएगा शामगे से समाद आता संजी चुहान की रिपोर्ट पानी की बहुत समचा है हमें किलो मिटर से रोज पानी लाते हैं और गाउं में सब दूर ना लाते हैं हमारे हम्याते हैं बस यह वाल्ड है जो इसमें पानी करते हैं क्या ना मापका क्रशना भाई कि बहुत समच्या है है कबसे यह 10-15 साल हो गया और यह कोई सुनने के लिए तयार है पानी कितनी दूर से लाते हो पानी आदा किलोमेटर दूर से लाना पड़ता है वहां यह टंकी लगी हुए समसान गार के पास नहीं जाना पड़ता है बहुत सारी समस्या यहां कोई सुनने के लिए तयार है आपने शिकायत नी की शिकायत करते हो गहां करते हैं कि समाधान कोई समातान होता ही नहीं समस्या है कि साथ हमारे यहां पर पानी नहीं आता है तो आज तक कई बार शिकायत की परन्तु कोई सुन्वान इन नहीं खरता है पानी किलो कहां से लाके आप एक किलो मेटर दूर से पानी लाके हैं करते हैं तो अधान की बहुत समस्या है न आपका